नमस्कार किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आइए आज जान लेते हैं मक्का की जैविक खेती कैसे की जाती है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। बने रहिए हमारे साथ।
सबसे पहले मक्का के बीज चयन पर हमें ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि मक्का का बीज चयन ही आपका उत्पादन बढ़ा सकता है। तो जो जैविक मक्का के लिए जो अच्छी किस्में हैं उनमें है Girija, early composite, Bajora makka one, Bajora popcorn, Bajora sweet corn H, Q P M one, Kanchan पाँच सौ सत्रह, पी एस सी एल चौंतीस अड़तीस, पी एच सी एल छियालीस साठ। अब बीज दर कितनी चाहिए? बीस किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर पर्याप्त होता है, जिससे पौधों की निश्चित संख्या प्राप्त हो जाती है। बीज उत्पादन संकर किस्मों सरताज व हिम 123 का बीज हर साल नया लेना पड़ेगा, जबकि कंपोजिट किस्मों जैसे कि Girija composite, early composite, Parvati व नवीन कंपोजिट का बीज कम से कम तीन चार सालों तक रखा जा सकता है। इसके लिए नीचे दी गई सावधानियाँ किसानों को अपनानी चाहिए। एक दूसरी किस्म का आपस में मिश्रण न हो। कंपोजिट किस्म की एक एकड़ या उससे अधिक क्षेत्र में बिजाई करनी चाहिए। खेत के मध्य से भुट्टों को तोड़कर इकट्ठा करना चाहिए, जबकि चारों तरफ नौ से दस मीटर का क्षेत्र छोड़ देना चाहिए। तोड़े गए भुट्टों से स्वस्थ भुट्टों को छांटना चाहिए, उनका बीज अलग अगले साल के लिए रखना चाहिए। यह आवश्यक है कि तीन हज़ार से पाँच हज़ार भुट्टों का छांट कर चयन करना चाहिए और आवश्यकता अनुसार अगले साल के लिए बीज का सुरक्षित भंडारण करना चाहिए। अब बीज बिजाई का ढंग इस प्रकार से रखना है आपको कि छुटा विधि से बोना चाहिए, लेकिन यह तरीका भी सही नहीं है, क्योंकि इससे पौधों में समांतर दूरी, रोशनी, कार्बन डाइऑक्साइड तत्व एवं नमी की प्राप्ति नहीं हो पाती है। साथ में बीज या तो ऊपर सतह पर रह जाता है या नीचे गहरा चला जाता है। अतः अधिक उपज लेने के लिए मक्का को हल के पीछे साठ सेंटीमीटर दूरी की कतारों में और बीज से बीज बीस सेंटीमीटर की दूरी पर बीजना चाहिए, जिससे पिचहत्तर हज़ार पौधे प्रति हेक्टेयर मिल सके। यदि एक हेक्टेयर क्षेत्र में पचास हज़ार से कम पौधे हों तो पूरी पैदावार नहीं मिलती है। मक्की के बीज को तीन से पाँच सेंटीमीटर गहरा बीजना चाहिए ताकि अंकुरण सही हो। यदि बिजाई ढलानदार भूमि पर करनी हो, जहां भूस्खलन की समस्या हो, तो वहां पर कतारों को ढालने की विपरीत दिशा में रखकर बिजाई करनी चाहिए। नमी संरक्षण एवं निकास आवश्यक है कि उपज बढ़ाने के लिए आपको नमी संरक्षण और पानी के निकास पर ध्यान देना पड़ेगा। पौधे संरक्षण के हिसाब से अगर कई सारे खरपतवार आते हैं उनका नियंत्रण करना पड़ेगा, कीट आते हैं उनका नियंत्रण करना पड़ेगा, क्योंकि आप जैविक मक्का में रासायनिक तो छिड़क नहीं सकते, इसलिए आपको जैविक तरीके अपनाना पड़ेगा। खाद खाद के लिए आपको जैविक विधि द्वारा उत्पादन दस टन देसी खाद और एक टन बीडी कंपोस्ट प्रति हेक्टेयर उपयुक्त है। यदि आपके पास यह उपलब्ध नहीं है तो आप केंचुआ खाद का भी उपयोग कर सकते हैं।
आपको भंडारण अच्छी तरह से मक्का के बीज को सुखा कर करना चाहिए धूप में, जबकि दानों में नमी की मात्रा बारह परसेंट से कम रह जानी चाहिए। उपज चौंतीस से पैंतालीस किलो क्विंटल हेक्टेयर मानी जाती है जैविक मक्का की। और इसका जो क्षेत्र है, ये भूमि का चयन के हिसाब से आप कर सकते हैं, आपके पर्यावरण के हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन अगर हम एक उदाहरण लें तो राष्ट्रीय उत्पादन सत्रह दशमलव दो क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। ये मक्का का, जैविक मक्का का उत्पादन है। तो बुआई का समय और मौसम का आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा और आप भूमि का चयन भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये थी जैविक मक्का के कुछ जानकारी। जानकारी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब अवश्य करें, शेयर करें। धन्यवाद।